Jai mata di आप सभी लोगों को मेरे YouTube channel Maa Adishakti meditation kendra में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है कि आप कैसे पता लगा सकते हो कि आपको एक शक्ति यानी कि सिद्धि प्राप्त हो चुकी है, या फिर साधना के अंत तक आप कैसे पता लगा सकोगे कि ऐसे क्या लक्षण और संकेत आपको बताते हैं कि आपको सिद्धि या शक्ति प्राप्त हो चुकी है। इसके बारे में हम बात करने वाले हैं, जुड़े रहिए मेरे साथ और शुरू करेंगे टॉपिक। उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक करना मत भूलना एंड जरूर कमेंट सेक्शन में बताना कि आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती है। Let's start. देखो, कुछ मुख्य लक्षणों के बारे में हम बात करेंगे। बाकी सबसे पहले मैं लोगों को यही राय देता हूं और यही राय देना चाहता हूं कि अगर आप शक्ति प्राप्त कर रहे हैं तो वो आप सोचें समझें कि आपको क्यों चाहिए, क्योंकि नॉर्मली हम लोगों को इसीलिए पूजा पाठ और जाप करने चाहिए कि हमारा जो भी जीवन है ये अच्छे से बीते, सब कुछ बढ़िया रहे, सब कुछ अच्छा रहे और भगवान की कृपा प्राप्त हो और अंत में हमको मुक्ति या मोक्ष मिले, है ना। यही हमारा उद्देश्य रहना चाहिए। बाकी आप कर भी रहे हैं लोक कल्याण के लिए, आपका एक रीजन है उसके पीछे, तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। बाकी हम लोगों को ज्यादा लालच नहीं रखना चाहिए भगवान से अगर हम जुड़ रहे हैं तो हमें बस उनमें एक अच्छा भाव रखकर उनकी कृपा ही मांगनी चाहिए। तो देखो, कुछ मुख्य लक्षण मैं आपको बताऊंगा। सपोज आप एक साधना कर रहे हैं ग्यारह दिन की, तो आपके साथ ना साधना के अंत अंत तक आपको आपकी बॉडी में वीकनेस लगनी शुरू हो जाएगी, पूरी बॉडी में पेन होने लग जाएगा। जब आप रात को सो के सुबह उठेंगे तो आपको ऐसा फील होगा जैसे आपको रात को किसी ने बहुत बुरी तरीके से मारा पीटा है, ऐसा आपको महसूस होगा। आपकी पूरी बॉडी पेन करेगी। सपोज आप नए नए एक्सरसाइज करनी शुरू करते हैं, नए नए जिम जाते हैं, तो आपको ऐसे अनुभव होते हैं, ऐसे ही पेन होता है, वैसा ही आपको सेम पेन होगा। शोल्डर्स में, बैक में, टांगों में, थोड़ा सा हेड में, गर्दन में आपको पेन रहेगा, क्योंकि वो शक्ति जो है वो आपकी बॉडी में जगह बनाती है। नॉर्मली देवी की साधना में ऐसा देखा जाता है, बाकी बजरंग बली की साधना में भी ऐसे ही लक्षण देखे जाते हैं। जब आपको बहुत ताकतवर शक्ति प्राप्त होती है तो आपकी बॉडी में जब वो जगह बनाती है तो आपको पेन हो सकता है, और ऐसा ही पेन आपको होता है जैसे कि मैंने आपको भी बताया। पहला लक्षण तो ये। दूसरे लक्षण की मैं अगर बात करूं तो मैं आपको बताता हूं। सेकंड लक्षण ये रहता है कि अंत तक आते आते ना वो शक्ति जो आपको प्राप्त हुई है वो जरूर आपको सपने में, स्वप्न में दर्शन देगी। अगर आप ढंग से रूल्स एंड रेगुलेशंस के साथ उस साधना को परफॉर्म करोगे, उस एक परंपरा को, उस एक संकल्प को निभाओगे एक प्रॉपर तरीके से, तो डेफिनेटली वो शक्ति आपको स्वप्न में दर्शन देगी ही देगी। एक दो परसेंट ही चांस रहते हैं कि आपको स्वप्न दर्शन ना हो, उसमें जरूर आपके भाव में कमी रहती है, आपके सोच विचार में कमी रहती है और आप नियम नहीं पालन कर पाते हो। जैसे कि आप हनुमान जी की साधना में स्पेशली अगर ब्रह्मचर्य तोड़ दो, तो आपको डेफिनेटली स्वप्न दर्शन नहीं प्राप्त हो पाते हैं। एक कारण मूलतः ये रहता है। अब देखो, मेरे लास्ट वीडियो में लोगों ने ब्रह्मचर्य को एकदम ही गलत समझ लिया, सबने नहीं, कुछ लोगों ने। ब्रह्मचर्य का मतलब ये नहीं है कि आप बिल्कुल ब्रह्मचारी हो जाएंगे, ये सब कुछ छोड़ देंगे, इन सबसे दूर हो जाएंगे। देखिए, ब्रह्मचर्य का मतलब है मैरिड लोगों के लिए कि ड्यूरिंग द पीरियड, वो जो पीरियड है ना, वो साधना का ग्यारह दिन का जो समय है, उस समय में आपको ब्रह्मचर्य पालन करना है। ना ही ना सिर्फ फिजिकली बट मेंटली भी आपको ब्रह्मचर्य का पालन करना है, ताकि आपको ना कुछ भी गलत ना आपके मन में भाव आए और ना ही आपको कुछ गलत महसूस होना चाहिए, ठीक है। इससे आपके भाव में शुद्धता रहेगी और फिजिकली शुद्धता रहेगी आपके अंदर, तो डेफिनेटली आपकी वो साधना सफल होगी। ये होता है ब्रह्मचर्य का मतलब, वो नहीं जो आप सोच रहे थे। काफी लोग कमेंट सेक्शन में बता रहे थे, वो गलत सोच रहे थे। तो अगर आप पूरे नियमों के साथ एक प्रॉपर जो भी आपको बताया जाएगा वैसे एक प्रॉपर साधना अगर आप करेंगे तो डेफिनेटली आपको बहुत अच्छे अनुभव होंगे। लास्ट में आपको स्वप्न दर्शन भी प्राप्त होंगे। तो वे सारी चीजें जो हैं आपको प्राप्त होने वाली है और ये सारे लक्षण आपको महसूस होने वाले हैं। साथ ही में ना साधना के अंत में जरूर आपको एक हवन कर देना चाहिए अपने घर की शुद्धता के लिए और उस मंत्र की शुद्धता के लिए। उस मंत्र का हवन करना चाहिए जिस मंत्र को आप जप रहे हैं उस पूरे साधना के दौरान, ऐसा आपका रहना चाहिए। तो लक्षण मैंने आपको कुछ बताए, अब मैं आपको एक और लक्षण बताता हूँ। देखिए, स्वप्न दर्शन मैंने आपको बताया, एक बॉडी में पेन आना शुरू हो जाता है, है ना। साथ ही में एक और बात, साधना के दौरान भगवान आपकी परीक्षा भी लेते हैं, तो कभी-कभार आप साधना को खंडित कर देते हो। ये भी आपको ध्यान रखना होगा कि साधना आपको एकदम मन से करनी होगी, चाहे कुछ भी आपको हो जाए, कोई भी अपस्थिति आए, कुछ भी हो मतलब, लेकिन आपको जरूर जरूर टाइम निकालना है और कोशिश करनी है कि आप साधना के रूल्स को ना ब्रेक करें और उस पूरे रूल्स के अंडर ही रहकर साधना को कंप्लीट करो, है ना। देखो, साधना ना हम लोग कर रहे हैं, काफी लोग अलग-अलग रीजन से करते हैं। कुछ लोग साधना में मुक्ति मोक्ष मांगते हैं, कुछ लोग साधना में शक्ति प्राप्त करने के लिए कहते हैं, कुछ लोग साधना में दृष्टि के लिए कहते हैं, कुछ ऑरा मांगते हैं, कुछ सुरक्षा मांगते हैं। सबका अलग-अलग उद्देश्य होता है, उद्देश्य के हिसाब से ही आपको चीजें भी प्राप्त होती हैं। जरूरी नहीं है कि सब लोगों को ही शक्ति प्राप्त हो। अगर आप शुरुआत में एक साधना कर रहे हो, अभी आप फ्रेश फ्रेश इस स्पिरिचुअल वर्ल्ड में जुड़े हो, तो आपको सफलता नहीं मिलेगी ग्यारह दिनों में। कम से कम आपको ना एक मंत्र जपना पड़ेगा पूरा ढंग से, कम से कम तीन से चार महीने अच्छे से, रोज कम से कम फिफ्टी टू हंड्रेड माला आप जपेंगे ना, उसके बाद जाके आप साधना करने लायक होंगे। सीधा ग्यारह दिन की साधना करने से आप चाहो कि आपको शक्ति प्राप्त हो जाए, ऐसा नहीं, क्योंकि उस हिसाब से आपका ऑरा होना चाहिए, उस हिसाब से आपकी कुंडलिनी होनी चाहिए, उस हिसाब से आपके पास चीजें होनी चाहिए कि आपको आपके तरफ एक दिव्य शक्ति अट्रैक्ट हो सके।
और कभी भी हमें, देखो मेरा हमेशा उद्देश्य ना आप सभी लोगों को नॉलेज देने का होता है, ज्ञान देने का होता है। आपको ऐसे टॉपिक्स बहुत पसंद होते हैं, बहुत लोग मुझे टॉपिक्स पे वीडियो बनाने के लिए बोलते हैं, इसलिए मैं वीडियोस बनाता हूँ ताकि आपको नॉलेज मिले। जैसे मेरे को नॉलेज मेरे टीचर से मिली है, हर किसी के गुरु ऐसे नहीं समझाते हैं। आजकल गुरु इतने अच्छे नहीं बचे हैं कि आप लोगों को ज्ञान दे सकें और चीज़ें सिखा सकें। सब लोगों के अंदर एक भाव रहता है कि कहीं सामने वाला उनसे आगे ना बढ़ जाए, इसलिए लोग नहीं बताते हैं। लेकिन मैं डेफिनेटली आप सभी लोगों से सारी बातें खुल के शेयर करता हूँ, सब कुछ खुल के बताता हूँ एंड डेफिनेटली कोशिश करता हूँ कि सारी जानकारी आपको अच्छे से दे सकूँ, है ना। तो कभी भी हमारे मन में ना गलत भावना नहीं आनी चाहिए कि हम उस शक्ति से कुछ गलत काम कराएं, कुछ वशीकरण करते हैं, कुछ बहुत गलत काम करते हैं, है ना, कुछ बहुत कुछ आम, गलत चीजें वो लोग सिद्धियों से करवाते हैं, किसी का मारण करवाते हैं, कुछ गलत करवाते हैं। हम लोगों को ऐसा नहीं करना है। आपको क्या लगता है क्या वो भगवान जो ऊपर हैं वो ये सब देख के हमसे खुश होंगे? अभी तो हम तंत्र मंत्र इन सारी चीजों से गलत कर देंगे, लेकिन क्या वो सही होगा? एकदम गलत। उनके पास 24/7 चलने वाली एक रिकॉर्डिंग होगी जो वो आपके सामने चला देंगे और आपको दिखा देंगे कि आपने क्या-क्या गलत काम किया। तो अपने कर्मों को अच्छा रखिए। अगर आप चाहते हो, देखो ये तो समझ लो आप एक जेल है, आप सजा काटने आए हैं इस धरती पर, मृत्यु लोक में। असली दुनिया इससे कहीं बड़ी है और कहीं गुना लंबी है। उस दुनिया में अगर चैन से जीना है तो आपको बुरे कामों को छोड़ के अच्छे कामों पे ध्यान देना होगा। आपको क्या लगता है कि आपकी लाइफ ये अर्थ है? नहीं। जिस दिन आप इस शरीर को छोड़ेंगे उस दिन से आपकी लाइफ शुरू होगी। वो है अच्छी लाइफ, वो है सच्ची लाइफ, वो है वो मेन लाइफ जो आप जी रहे हो। यहाँ तो आपकी मेमोरी रिमूव कर दी और आपको भेज दिया देखने के लिए। मेमोरी रिमूव नहीं होगी तो you know कि आपको अच्छा रहना है, गुड स्टूडेंट बन के रहना है। जिस दिन मेमोरी वापसी आएगी उस दिन याद आएगा। तो समझिए आप इस बात को कि ये ना एक टाइप का आपका स्कूल कह लो या एक टाइप का आप जेल कह लो, आपको डाल दिया गया है यहाँ पर सजा काटने के लिए और आपका बिहेवियर चेक करने के लिए क्या आप किस हिसाब से इस कलयुग के प्रभाव को, इस धरती को देखते हो, क्या सोच विचार आपके मन में आते हैं, क्या कर्म रहते हैं आपके। लेकिन हम लोगों की दुनिया इससे बहुत अलग है, इससे बहुत डिफरेंट है। वहां पे अगर एक अच्छी पोजीशन चाहते हो, एक अच्छा लेवल चाहते हो, तो आपको अपने अच्छे कर्म, भगवान का नाम जाप करना होगा और एकदम अच्छी तरीके से सबसे बातचीत कर कर अच्छी भावना के साथ रहना होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। मेरी वीडियो पसंद आए तो जरूर लाइक करना और आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। Jai mata di आप सभी लोगों को।